Hare Krishna ladies and gentlemen, this is Janvi Singh from R S world visa hub services. Russia business visa से रिलेटेड आज वीडियो बनने वाली है। बहुत सारे लोगों के बहुत सारी क्वेरीज जो है मैं इकट्ठा करके वीडियो बनाने वाली हूँ। Russia जो कि खुद में एक बड़ी कंट्री है, बहुत सुंदर कंट्री है। Russia के कई सारे ऐसे पार्ट्स हैं जो कि आज की डेट में खुद की कंट्री ले बन के बैठे हैं। Russia का रूबल चलता है और रूबल की अगर मैं कंपैरिज करूँ इंडिया की करेंसी से तो वो सेम ही है। तो अगर आप वन ईयर का जो BUSINESS VISA है लेके जा रहे हैं तो सबसे पहले लोगों का जो डाउट था वो ये था कि वीज़ा पे तो सिर्फ 90 डेज स्टे लिखा है, तो तीन महीने बाद मैं क्या करूँगा, क्या मुझे तीन महीने बाद वापस आना पड़ेगा? तो उन्हीं सारे डाउट्स को क्लियर करते हुए ये वीडियो बनने वाली है। वीडियो को पूरी देखिएगा, वीडियो अच्छी लगती है तभी लाइक और कमेंट कीजिएगा, अच्छी नहीं भी लगती है तब भी कमेंट कर ही दीजिएगा, क्योंकि आपके कमेंट्स और लाइक से मुझे आ, अच्छा लगता है, मुझे आ, जो है प्रेरणा मिलती है आगे मूव करने का और अच्छी अच्छी वीडियो बनाने का। मैं स्टडी करती हूँ कि मैं आप लोगों के लिए अच्छे से अच्छे अपडेट के साथ वीडियो बनाऊँ और कोशिश करती हूँ कि पर डे एक वीडियो जो है अपलोड करूँ। मैं आपको क्लियर कर देती हूँ, अगर आपके माइंड में बहुत तरीके के डाउट्स हो सकते हैं, मुझे पता है, तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर मेंशन कीजिएगा कि Russia से रिलेटेड आपका क्या डाउट है। मैं पूरी कोशिश करूँगी आपको आंसर देने की। साथ के साथ अगर आप अभी-अभी मेरे यूट्यूब चैनल को देखना स्टार्ट किए हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आने वाली अपडेटेड वीडियो की नोटिफिकेशन डायरेक्ट आपके पास आए। तो चलिए आपको मैं बताती हूँ कि BUSINESS VISA पे 90 डेज़ स्टे क्यों लिखा होता है। क्या तीन महीने बाद आपको वापस इंडिया आना होता है? ये मैंडेटरी है? बिल्कुल नहीं। मैं आपको क्लियर कर देती हूँ, ये उन कैंडिडेट्स के लिए वीज़ा है जो कि बिजनेस पर्पस से Russia जाते हैं और जिनकी सालाना कई बार आना जाना Russia में चलता है। वो सिर्फ Russia टू इंडिया ही नहीं, Russia टू दुबई, मलेशिया या जहाँ का भी वीज़ा उनके पास होगा वहाँ वो जा सकते हैं डायरेक्ट। जैसे कि फॉर एग्ज़ाम्पल मैं Russia से दुबई जाना चाहती हूँ तो मैं डायरेक्ट, मुझे इंडिया आने की ज़रूरत नहीं है, मैं डायरेक्ट जो है Russia से दुबई जा सकती हूँ या फिर दुबई से मलेशिया जा सकती हूँ। जहाँ जहाँ का मेरा वीज़ा होगा मैं वहाँ जा सकती हूँ। ऐसा कोई मैंडेटरी नहीं है कि आपको जो है इंडिया ही वापस आना है।
तो my dear friend, मैं आपको क्लियर करती हूँ कि जिस भी टाइम आप इमिग्रेशन क्लियर करेंगे, जैसे कि फॉर एग्जांपल आपको मैंने वीज़ा दिया, टिकट दिया, आप आ, आज आपकी जो है फ़्लाइट है, तो फ़्लाइट के दौरान आपने दिल्ली की इमिग्रेशन क्लियर कर ली, अब आपकी मेन इमिग्रेशन आती है Russia की, तो Russia की इमिग्रेशन क्लियर करते समय रशियन इमिग्रेशन आपको ऑथराइज वहाँ पे करेगी, एक साल स्टे कार्ड आपको वहाँ देगी। जैसे कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, स्क्रीन पे अगर आपको नहीं क्लियर नज़र आ रहा है तो आप मैं डिस्क्रिप्शन पे मैंने अपने WhatsApp का लिंक दिया है, उसको क्लिक कीजिएगा, मैं आपको वो सारे डाउट्स आपके क्लियर करूँगी। साथ के साथ कोई और भी आपका बड़े से बड़ा छोटे से छोटा डाउट है वो भी आप मेरे को कमेंट के ज़रिए ज़रूर बताइएगा। तो एक साल का वहाँ पे कार्ड मिलता है, इस दौरान आप मल्टीपल टाइम इंडिया आ और जा सकते हैं एक साल में। अगर आपका एजेंट या फिर अगर आप ये सोच रहे हैं कि आप एक साल बाद या फिर इस दौरान आपको वर्क परमिट कंपनी आपको दे देगी, तो इस तरीके की कोई भी इलीगल कमिटमेंट JANVI SINGH नहीं करती है। और अगर आपका एजेंट भी कर रहा है तो थोड़ा सा पूरा नॉलेज ले लीजिए, क्योंकि अभी तक ऐसा नहीं हुआ है कि आपका विजिट वीज़ा हो या फिर आपका BUSINESS VISA हो जो वर्क परमिट में कन्वर्ट हो गया। हाँ, ये हो सकता है कि आपने एक साल काम किया या छः महीने काम किया, कंपनी आपको वर्क परमिट दे रही है, तो कंपनी अगर देना चाहे तो कंपनी दे सकती है, उसमें हमारा कोई भी रोल नहीं होता है। अगर आपको हमारे हेल्प चाहिए हो उस दौरान तो आप हम, हम आपको कंसल्ट कर सकते हैं। तो अगर जिन लोगों का ये डाउट है कि सिर्फ यहाँ पे 90 डेज़ लिखा है, तीन महीने बाद मुझे वापस आना पड़ेगा, ये है, बहुत सारे नेगेटिव थॉट्स हैं, तो प्लीज़ कमेंट के ज़रिए और बताइएगा। हो सकता है कि कुछ चीज़ें मैं रह गई हूँ बोलने के लिए, तो आपको मैं क्लियर कर दूँ, यहाँ पे आप एक साल ही रहेंगे, एक साल में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। अगर दिक्कत आती है तो वो दिक्कत आपके थ्रू तो नहीं आनी चाहिए, आप अपनी तरीके से सही रहिएगा। बाकी हम इंडिया में आज हैं, कल हैं और जब तक आखिरी सांस हैं तब तक रहेंगे। आपको मैं ये भी क्लियर कर दूँ कि जिस भी कंपनी में, क्योंकि पहले क्या चलता था, काफ़ी सारे लोग ना यूट्यूब सर्च करते हैं नेगेटिव व्यूज़ के, आ, बहुत सारे लोग आ, आ, ये भी वीडियो बनाई है कि Russia मत जाओ, Russia में काम नहीं है। बिल्कुल Russia में उन लोगों के लिए काम नहीं है जिन लोगों को इंग्लिश भी अच्छी नहीं आती है और वो चाहते हैं कि मुझे वाइट कॉलर में वेटर का जॉब मिल जाए, मुझे जो है आ, अच्छे से अच्छे सुपरवाइज़र का जॉब मिल जाए, क्योंकि वहाँ पे आपको इंग्लिश की कम्युनिकेशन वहाँ पे बहुत ही रेयर होती है। अगर मैं काउंट करूँ तो ten percent, ten to twenty percent जो है आपको वहाँ पे इंग्लिश का यूज़ करना है, अदरवाइज़ जो है आपको रशियन लैंग्वेज में ही कम्युनिकेट करना पड़ेगा।
वहाँ पे सिर्फ लेबर कैटेगरी जॉब अवेलेबल है। आप चाहे टेंथ पास आउट हैं, ग्रेजुएट हैं, पोस्ट ग्रेजुएट हैं, दस साल का या बीस साल का एक्सपीरियंस लेके बैठे हैं, आप किसी भी फील्ड से हैं और आप Russia में अप्लाई करना चाहते हैं, तो my dear friend मैं आपको क्लियर कर दूं, इस तरीके की जॉब्स वहाँ पे नहीं हैं। वहाँ पे सिर्फ लेबर कैटेगरी जॉब है, जो कि construction helper, factory helper, kitchen helper, shop helper, जो भी हेल्पर कैटेगरी। अब कुछ लोगों की कंसर्न ये होता है कि वहाँ पे भारी काम तो नहीं होगा, वहाँ पे हमसे जो है डस्टिंग तो नहीं कराएंगे। तो my dear, जो भी काम होगा आपके सामने होगा। पहली बात, भारी कोई काम नहीं होता है। पाँच अगर कोई भी सामान उठाना होता है तो हर एक फैक्ट्री में मशीन्स अवेलेबल होती हैं, क्योंकि आप एक यूरोपियन कंट्री में जा रहे हो, आप कोई गल्फ़ कंट्री में नहीं जा रहे हो जहाँ पे इंसानों से कुत्तों की तरह, सॉरी मैं इस तरीके से वर्ड यूज़ कर रही हूँ, बट ऐसा होता है। मैं इस तरीके की लैंग्वेज यूज़ की उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगी, बट वहाँ पे इतने बुरी तरीके से काम किया जाता है, लिया जाता है कि इंसानों का खून निचोड़ लेते हैं गल्फ़ कंट्री की अगर मैं बात करती हूँ तो। इसीलिए ज़्यादातर वहाँ पे जो आ, कैंडिडेट्स हैं जो जाते हैं वो यूपी और बिहार के होते हैं। मैं आपको साथ के साथ ये भी बता दूं, अगर आप सैलरी की बात आती है, क्योंकि चलो ठीक है आपने ये भी बता दिया क्या प्रोफाइल है, आपने ये भी बता दिया कि क्यों कितना दिन स्टे हो सकता है। अब आप मेन आता है सैलरी कितनी मिलेगी। तीस हज़ार से लेकर पैंतालीस हज़ार के बीच में सैलरी रहती है। अब आपको तीस हज़ार तो सुनाई नहीं <laughs> दिया होगा, पैंतालीस सुनाई दे गया होगा, तो my dear friend मैं बता दूँ आपको तीस हज़ार रुपये पे अगर आप रेडी होते हैं तो ही आप अप्लाई कराइएगा, क्योंकि वहाँ पहुँचने के बाद मैं आपको यहाँ पे चालीस बोल दूँ या पैंतालीस बोल दूँ, वहाँ पे आपको तीस हज़ार मिले तो बहुत दिक्कत आती है। हो सकता है कि वहाँ जाने के बाद आपको पचास हज़ार भी मिल जाए। It totally depend up to you and your company. हमारा काम है आपको जॉब के लिए असिस्ट करना, ना कि आपको यहाँ से गलत तरीके से एडवाइस करके जो है Russia में भेज देना, क्योंकि जो भी दिक्कत आएगी इंडिया में आ जाए तो अच्छी बात है, वहाँ जाने के बाद प्रॉब्लम से अच्छा। तो तीस हज़ार में अगर आप रेडी होते हैं, पैंतालीस हज़ार भूल जाइए, पैंतीस हज़ार भूल जाइए और चालीस भी भूल जाइए, तीस में अगर आप रेडी होते हैं तो ज़रूर मुझसे कांटेक्ट कीजिएगा, मैं बिल्कुल आपकी हेल्प करूँगी जॉब असिस्ट कराने में। साथ के साथ फूड का कोई भी कमिटमेंट नहीं है, क्योंकि कुछ कंपनीज जो होती हैं, जैसे Kitchen helper की बात कर रही हूँ, कंपनी हो सकता है कि ऑन ड्यूटी आपको खाना दे और हो सकता है कि खाना ना दे, तो किसी भी तरीके का ऐसा फेक कमिटमेंट हमारी कंपनी नहीं करती है, ना मैं करती हूँ। साथ के साथ ACCOMMODATION, ACCOMMODATION कंपनी देती भी है, नहीं भी देती है। नहीं देती है तो इस दौरान आपको ACCOMMODATION का चार्ज वो पे करेगी, जो कि आपको एक महीने बाद, जॉब को लगने के एक महीने बाद आपको मिलना स्टार्ट हो जाता है।
और अगर आप Russia जा ही रहे हैं तो आप अगर आप बिल्कुल ऐसे होके जा रहे हैं कि नहीं मेरा तो सारा एजेंट देख लेगा, मेरा तो एग्रीमेंट एक साल का हो गया, तो my dear friend मैं आपको बता दूं एजेंट ने आपको जॉब असिस्ट करने की गारंटी ली है, ना कि आपको वहाँ पे रहने की और खाने की गारंटी ली है। तो एक महीने का आप अपना फूड और अकोमोडेशन का जो भी खर्चा होगा वो आप खुद करके लेके जाएंगे इंडिया से ही। साथ के साथ कुछ लोगों ने ये भी पूछा था कि जब हम Russia की इमिग्रेशन करते हैं तो क्या वहाँ पे पैसे की ज़रूरत दिखाने की मनी शो करनी पड़ती है, या फिर वहाँ पे जो है आ, पैसा दिखाना मीन्स कोई दिक्कत आती है। तो my dear friend अभी तक तो किसी भी तरीके की कोई दिक्कत फ़िलहाल नहीं आई है, बहुत अच्छे से सारी चीज़ें हो रही हैं। चाहे आपका passport ECR हो, ECNR हो, आपकी एज कितनी भी हो, 18 साल हो या फिर आपकी एज जो है वो पचास साल की हो, आप अप्लाई कर सकते हैं। किसी भी तरीके की दिक्कत नहीं है, क्योंकि ये है business visa. आपको मैं क्लियर कर दूं, अगर आप वहां जाते हैं तो हमारे जो वन ऑफ फ्रेंड हैं वो आपको रिसीव करेंगे। रिसीव करने के बाद वो अपने ही अकोमोडेशन में आपको रखेंगे। जॉब असिस्ट करने के लिए हमें कम से कम टाइम की ज़रूरत होती है, दस से आ, जो है दस से पंद्रह दिन आप हमें देंगे तभी हम आपकी हेल्प कर पाएंगे। अगर आपका एजेंट या कोई भी आपको बोल रहा है कि नहीं जाते ही सेम डे हो जाएगा या फिर जाते ही नेक्स्ट डे हो जाएगा, तो ऐसा कुछ भी दिक्कत नहीं है, ऐसा कोई भी इशू नहीं आता है, ऐसा कभी भी होता ही नहीं है। तो प्लीज़ अगर आप सोच रहे हैं कि business visa पे Russia जाने के बारे में आप सोच रहे हैं कि चलो Russia होके आते हैं, थोड़ा बहुत कमा लेते हैं, तो जाने से पहले एक बार सोच ज़रूर लीजिएगा, वेरीफाई ज़रूर कर लीजिएगा जो एजेंट आप जिसके थ्रू काम करा रहे हैं वो जेन्युइन है, जेन्युइन आपके लिए स्टैंड कर पाएगा अगर गलत होता है, क्योंकि कई कबार ऐसा भी होता है आपका कैंडिडेट सही होता है और आपका एजेंट सॉरी आपका एजेंट सही होता है, एजेंट का एजेंट गलत होता है, तो उसके लिए वो स्टैंड कर पाएगा या नहीं कर पाएगा, उस तरीके से पूरी हिस्ट्री जाने के बाद तभी आप अप्लाई कीजिएगा। साथ के साथ अगर कोई भी ऐसी डाउट या क्वेरीज रह गई है जो कि आप मेरे थ्रू जानना चाहते हैं या फिर कोई डाउट रह गया है तो प्लीज़ वो क्लियर कीजिएगा। साथ के साथ कंपनी, उन कंपनियों में जो, जो भी आपको हायर करती है उन कंपनी का सारा इशू आ जाता है। एक साल के लिए वो कंपनी कैसे करती है, रजिस्टर्ड करती है, तो वो किस तरीके के रजिस्ट्रेशन आपको डे बाय डे करवाती है। वो कंपनी चाहे तो आपको वर्क परमिट के लिए बुला सकती है, बट एक साल बाद आपको इंडिया वापस आना पड़ेगा। तो आपको कोई भी डाउट क्वेरी है कमेंट के ज़रूर ज़रूर बताइएगा। साथ के साथ ये ज़रूर बता दीजिएगा लाइक करके कि आपको ये वीडियो कैसी लगी, और मेरा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा प्लीज़, क्योंकि ये मेरा सेकंड यूट्यूब चैनल है। फर्स्ट यूट्यूब चैनल मेरी गलती के वजह से नहीं रहा है, अब वो गलती दोबारा दोहराई नहीं जाएंगी। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि आने वाली अपडेटेड वीडियो मैं आपके साथ शेयर कर सकूं। और thank you so much for giving your valuable time. Have a great day and love you all for supporting. Hare Krishna.